मोदी जी सारी जनता को मन की बात सताते हैं। आज सारी जनता की इकट्ठी आवाज मन की बात मोदी को भी सुनना चाहिए। क्यों चुप करके बैठ रहे? उसको हरेक वर्ग की बात भी सुनना चाहिए, कली आपकी मन की बात नहीं सुनाते रहना चाहिए। सभी की मन बात सुने, ये काले कानून रद्द करे।
आपका नाम क्या है और कहाँ से आप आए हैं?
मेरा नाम है अंग्रेज सिंह, हम पंजाब से आए हैं, जिला फिरोजपुर।
फिरोजपुर से आए हैं। तो फिरोजपुर में कितने लोग, जिस गांव से आप आए हैं वहाँ पे कितने लोग रहते हैं उस गांव में, और वहाँ से कितने लोग यहाँ आए हुए हैं?
हमारे 700 आदमी की आबादी है, जो कि कम से कम ਇੱਥੇ 50-60 लोग आए हुए हैं।
700 में से 50-60 लोग।
हरेक गांव से ही दो दो ट्राली, एक एक ट्राली सारे गांव में फिरोजपुर जिले से आई है यहाँ से।
जी, मतलब फिरोजपुर में गांव जिले से हर गांव से एक एक दो दो ट्राली आई हुई है। अच्छा जी, ये बताइए, जो हम कानून की बात कर रहे हैं, बार बार कृषि कानून की बात कर रहे हैं, निजीकरण की बात कर रहे हैं, तो इससे आपको क्या खतरा दिखाई दे रहा है? अगर जितनी जब प्राइवेट सेक्टर आता है, कॉरपोरेट सेक्टर आता है, तो कहा जाता है कि वो ज़्यादा सुविधाएं देती हैं, बढ़िया सुविधाएं देती हैं, बढ़िया अगर आज की तारीख में लोग इलाज कराने जाना चाहते हैं तो प्राइवेट अस्पताल में जाना चाहते हैं, आज की तारीख में शिक्षा के लिए जाना चाहते हैं, जिनके पास पॉसिबिलिटीज़ हैं, यानी कि जो अफोर्ड कर सकते हैं वो प्राइवेट स्कूलों में जाना चाहते हैं। तो अगर इसी तरह से ये निजी कंपनियां आएंगी तो क्या खेती को कुछ नया एंगल, कुछ नई डायमेंशन, नई तकनीक देने का, सहयोग करने का आपको नहीं लगता करेंगी?
नहीं भैया, खतरा ही खतरा है कानून का। कैसे इसका होएगा डेवलपमेंट, जबकि जब प्राइवेट स्कूल ਸੀ, जब सरकारी स्कूल ਚੱਲ ਰਹੇ, ਜਬ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਆ ਗਏ ਤੇ ਸਾਰੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ ਗਾਉਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜਿਹੜੇ ਹਸਪਤਾਲ ਸੀ, ਜਦ ਉਹ ਸਰਕਾਰੀ ਚੱਲਦੇ ਸੀ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਫ੍ਰੀ ਇਲਾਜ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਦੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਏ, ਉਦੋਂ ਦੇ ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲ ਸਾਰੇ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ। ਜਿਹੜਾ ਰੋਡ ਰੋਡਵੇਜ ਸੀ ਆਪਣਾ, ਪੰਜਾਬ ਰੋਡਵੇਜ ਬੱਸਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਸਾਰੇ ਟਿਕਟਾਂ ਕਿਰਾਇਆ ਘੱਟ ਸੀ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਆਸ-ਪਾਸ ਬੱਸਾਂ 'ਤੇ ਜਾਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਕਿਉਂ ਬੱਸਾਂ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈਆਂ? ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਬੱਸਾਂ ਆ ਗਈਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਟਿਕਟਾਂ ਹੀ ਡਬਲ ਹੋ ਗਈਆਂ। ऐसे करके सब हरेक किसान को, हरेक वर्ग को।
आप कह रहे हैं कि मतलब जो बसेस जितनी चलती थी अब उस क्षमता में बसेस नहीं चलती हैं, स्कूल जो है सरकारी वो बंद हो रहे हैं प्राइवेट की वजह से।
सब प्राइवेट से बंद हो रहा है। जितना भी धंधा कोई प्राइवेट ਜਿਹੜਾ आता वो सरकारी धंधे को ख़त्म कर देता। ऐसे ही ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਮੰਡੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਜਦੋਂ ਵਪਾਰੀ ਆਏਗਾ, ਝੋਨਾ ਖਰੀਦੇਗਾ ਜਾਂ ਗੇਹੂੰ ਖਰੀਦ ਕਣਕ ਖਰੀਦੇਗਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰੀ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਐਟੋਮੈਟਿਕ ਹੀ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਸਰਕਾਰ ਬੋਲਤੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗੇ, ਪਰ ਇਹ ਆਪਦੇ ਆਪ ਹੀ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਜਦੋਂ 2-4 ਸਾਲ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਰੇਟ ਵੱਧ ਦਿਆ, ਕਿਸੇ ਕੋ 200 ਰੁਪਈਆ ਦੇ ਦੇਗਾ, 300 ਦੇ ਦੇਗਾ, ਪਰ ਜੋ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਹੋਏਗਾ ਉਹ ਐਸਾ ਹੋਏਗਾ ਜੋ ਅੱਜ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲ ਵਾਲੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ 2000 ਫੀਸ, ਜੋ ਹਸਪਤਾਲ ਵਾਲੇ ਕਰ ਰਹੇ ਪਹਿਲੋਂ ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਓ ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਜਾਂ ਬੱਸਾਂ ਵਾਲੇ जैसे पहले बुक कराओ मेरे सौ पच्चीस सौ रुपये दे दो दिल्ली जाना रात को टिकट का, ऐसे ही होएगा किसानों के साथ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਕਰਾ ਕੇ ਹੀ ਰਹਾਂਗੇ, ਕਰਾ ਕੇ ਹੀ ਰਹਾਂਗੇ।
कुल मिला के जी कानून वापस कराने के लिए सारी की सारी फोकस है, सारी की सारी ताकत है, क्योंकि किसानों को ये लगता है जो कानून है ये देश विरोधी कानून है, किसान विरोधी कानून है। और जिस तरह से जो मध्य प्रदेश प्रदेश से जो किसान नेता आए थे उन्होंने कहा कि सिर्फ किसानों के ही नहीं बल्कि ये आवाम की भी लड़ाई है। आवाम को समझ में नहीं आ रहा है कि अगर जो भंडारण का कानून है अगर वो रहा तो किस तरह से चीज़ें महंगी हो जाएंगी। मैं इनकी बातों से काफ़ी हद तक सहमति भी रखता हूँ, क्योंकि यदि आज देखें आप, अ, प्याज सौ रुपये किलो बिका तो क्या उस प्याज के दाम किसानों को पचास रुपये किलो भी मिला क्या? आलू अगर साठ रुपये, पचास रुपये, पैंतालीस रुपये बिका तो क्या किसानों को आलू का दाम तीस रुपये भी मिला क्या? अगर नहीं मिला तो जाहिर सी बात है इसमें निजीकरण, जो लोग कोल्ड स्टोरेज में हैं, जो लोग स्टोरेज करते हैं, भंडारण करते हैं, अभी वो समस्याएं हैं। तो आने वाले समय में जब कहा जा रहा है कि भंडारण कानून जो पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया है, वस्तु, वस्तु आवश्यक वस्तु अधिनियम को, कानून को ख़त्म कर दिया गया, तो उस स्थिति में क्या होगा? सरकार प्राइवेट कुछ कर नहीं पाएगी। रीज़न, प्राइवेट कंपनियां बड़ी-बड़ी मात्रा में, जैसे महंत साहब ने कहा कि भंडारण कर लेगी, स्टोर कर लेगी, दो साल वो सस्ता माल बेचेगी, किसानों से महंगा माल लेगी और तीसरे साल अपने मन चाहे रेटों पे वो किसानों से माल मांगेगी, फसल मांगेगी। अदरवाइज वो किसानों का जो फसल है, क्योंकि कॉरपोरेट्स के पास इतनी वाकई में ताकत भी है कि वो अगर फसलें नहीं खरीदेंगी तो किसानों की फसलें सड़ जाएंगी और किसान मजबूरी में हो सकता है आधे दाम पे भी बेचे। आपने भी देखा होगा कल की एक खबर कि बिहार में एक व्यक्ति ने गोभी के खेतों में ट्रैक्टर चला दिया। जी हाँ, अपने ही खेतों में जिसने अपनी गोभी उगाई थी, मेहनत करी थी पूरे परिवार ने और लोगों ने, उसने अपने ट्रैक्टर चला के नष्ट कर दिया। कारण क्या था? गोभी की कीमत उसको बाजार में एक रुपए किलो मिल रही थी। अब एक रुपए किलो में अगर वो गोभी बेचेगा तो आप समझ सकते हैं स्थिति क्या होगी। तो स्थितियां वैसे ही किसानों के लिए खतरनाक हैं काफ़ी हद तक, और इसके लिए अगर सरकार नहीं चेतेगी तो वाकई में इस देश में जब अन्नदाता अगर अन्न नहीं उगाएगा, आज बहुत सारे पैसे वाले कॉरपोरेट सेक्टर, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि किसान हमें पैसों के बदले ही तो अन्न देता है, हम उसे अन्नदाता क्यों माने। मैं उनको ये बताना चाहता हूँ कि जब डॉक्टर के पास आप जाते हैं अस्पतालों में तो क्या आप उसे भगवान मानते हैं? वो भी तो आपको पैसे के बदले ही ऑपरेशन करता है, पैसे के बदले ही तो आपको दवाइयाँ देता है, बट उसके बावजूद आप उसको भगवान मानते हैं। क्यों? क्योंकि वो आपका जीवन बचाता है। शिक्षक हमारे भविष्य का रचयिता होता है, हम उसका भी आदर करते हैं। और किसान अगर आप कह रहे हैं आपके पैसों के बदले देता है, तो आपको शायद याद नहीं है उन युवाओं को जो लाल बहादुर शास्त्री के समय में जब हमारे देश में अन्न खत्म हो गया था तो क्या हुआ था।
लाल बहादुर शास्त्री प्रधानमंत्री जी ने लोगों से आह्वान किया था, रिक्वेस्ट करी थी कि पूरा का पूरा देश एक दिन के लिए कम से कम उपवास रखे तो इतना हमारे पास अन्न बच जाएगा कि हमें शायद विदेश से बचाने की, मंगाने की ज़रूरत ना पड़े। लेकिन विदेशों से अन्न आ रहा था। तो ऐसी स्थिति को आप समझें कि यदि किसान ने अन्न उगाना बंद कर दिया, आज देखिए हर कोई चाहता है कि मेरा बेटा डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, ये बनेगा, वो बनेगा, सरकारी नौकरी में जाएगा। कोई कहता है क्रिकेटर बनेगा, कोई कहता है कि मेरा बेटा बड़ा होकर किसान बनेगा। क्यों? क्योंकि वहाँ से लोगों का डिटैचमेंट हो रहा है और डिटैचमेंट होने का कारण सिर्फ और सिर्फ सरकार है। क्यों नहीं किसानों को अपनी फसल का दाम तय करने का अधिकार है? हम कोई प्रोडक्ट बनाते हैं, आप कोई प्रोडक्ट बनाते हैं, आप उसकी एमआरपी आप तय करते हैं, आप देखते हैं उसमें कच्चा माल कितना लगा, लेबर कितनी लगी, बिजली का बिल कितना लगा, फैक्ट्री का किराया कितना लगा, टैक्स कितना लगा, उसके बाद आप जाके दाम तय करते हैं। लेकिन किसानों का दाम सरकार तय करे या दूसरी कंपनियां तय करे, ये कितना उचित है, ये आपको सोचना चाहिए।